दोस्तों, जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियोस में बोला था कि दिवाली से पहले मैं एक और ऐसा वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें मैं आपको कुछ चुनिंदा परफ्यूम्स के बारे में बताऊंगा जो कि दिवाली ओकेजन के लिए बिल्कुल सूटेबल चॉइसेस हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं top 10 perfumes for Diwali और इन परफ्यूम्स की लिस्ट को बनाते वक्त मैंने बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखा है, जैसे कि they are pocket friendly, और इसमें मैंने आप सब लोगों की चॉइसेस का भी ध्यान रखा है, जैसे कि कुछ लोगों को स्ट्रॉन्ग परफ्यूम्स पसंद है, कई लोगों को mild perfumes पसंद है। तो ये वीडियो उन सब लोगों के लिए है क्योंकि इसमें सब लोगों के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर है। तो आइए देखते हैं top 10 perfumes for Diwali under rupees 2500। Hi guys, welcome back. This is Anshul Bhatia and you're watching Perfume Beast. दोस्तों, अपना वीडियो शुरू करने से पहले मैं यूजुअल रूटीन रिक्वेस्ट आपको कर देना चाहता हूं, वो ये है कि अगर आपने आज ही इस चैनल को चेक इन किया है, don't forget to subscribe to the channel, और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है उसके साथ बने बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कीजिए, और उसमें भी आपको 3 ऑप्शंस मिलेंगे जिस पे आपको ऑल पे क्लिक करना है। और जो मेरी एग्जिस्टिंग यूट्यूब फैमिली है उनके लिए एक request, don't forget to like, comment and share our videos. और दोस्तों, मैं अपने लिस्ट की शुरुआत आप सब लोगों को दिवाली की हार्टली वार्म विशेस के साथ करना चाहता हूं। I want to wish my YouTube family a very warm and prosperous and a happy Diwali. दोस्तों, आपके लिए दिवाली बहुत ही शुभ और मंगलमय हो। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी लिस्ट से। तो जो लिस्ट में 10th number पे परफ्यूम है दोस्तों, ये जो परफ्यूम है वो बहुत ज़्यादा चर्चा में नहीं है और जो मुझे लगता है कि ये एक अंडररेटेड परफ्यूम है। लेकिन मैं एक चीज़ आज तक नहीं समझ पाया हूँ कि किन कारणों की वजह से ये जो परफ्यूम है बहुत ज़्यादा लोग इसको ट्राई करने में हेजिटेट फील करते हैं या बहुत ज़्यादा इसको ट्राई नहीं करना चाहते हैं, जबकि supposedly this fragrance is the clone of Bleu de Chanel. और मैं ये परफ्यूम को बहुत देर से यूज़ कर चुका हूँ या यूज़ करता आया हूँ, और मैं ब्लू डी शनेल को भी यूज़ करता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत क्लोज रिजेम्बलेंस देता है उस बहुत ही बढ़िया परफ्यूम की। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आर्माफ परफ्यूम की, टैग हिम की। दोस्तों, जो ये परफ्यूम है this is called Tag Him. ये परफ्यूम के ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल्ड रिव्यू भी बना चुका हूं। और जो ये परफ्यूम है, अगर पर्टिकुलरली इस परफ्यूम के बारे में बात करूं तो ये बहुत ही अच्छा एक परफ्यूम है। ये जैसा कि मैंने आपको कहा कि supposedly it is the clone of Bleu de Chanel, ऐसा कंपनी भी क्लेम करती है। और जो मेरा इसके साथ एक्सपीरियंस है, मेरा एक्सपीरियंस भी कुछ इस तरीके का ही है कि yes, this has a very close resemblance to Bleu de Chanel. और अगर मैं इस परफ्यूम के बारे में पर्टिकुलरली बात करूँ, इसकी बॉटल भी बहुत अच्छी है, एक फ्लास्क शेप्ड बॉटल है जिसके ऊपर उन्होंने एक ऐसा चेन नुमा टैग लगाया हुआ है। और अगर मैं इसके नोट्स की बात करूं तो दोस्तों, जो इसका फर्स्ट नोट है ये बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली सिट्रसी टाइप सा एहसास देता है, like very fresh kind of an opening this perfume has, क्योंकि इस जो इसकी सिट्रसी ओपनिंग है उसके पीछे लाइक लेमन रिस्पॉन्सिबल है, उसके पीछे बर्गेमो है और इसकी स्पाइसीनेस भी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है इसके टॉप नोट के अंदर ही। और अगर मैं इसको डिस्क्राइब करूं या एक छोटा सा नाम दूं इस परफ्यूम को, तो it's a very woody and a spicy kind of a fragrance. इसमें दो एलिमेंट्स बहुत ही प्रोमिनेंट तरीके से बाहर आते हैं, वो है वुडीनेस इसकी और इसकी स्पाइसीनेस। तो दोस्तों जब ये परफ्यूम अपनी ड्राई डाउन की जर्नी की तरफ बढ़ता है, इसकी स्पाइसीनेस बिल्कुल बरकरार रहती है because of nutmeg, और जो इसका हल्का सा एहसास है, इसका फ्लोरल भी एहसास है। और इसके अंदर जो सबसे अच्छा, जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेरा जो फेवरेट बेस नोट है इसके अंदर यूज़ किया गया है वो है सैंडलवुड एंड सिदारवुड। तो दोस्तों अगर मैं इसकी ओवरऑल बात करूँ इस फ्रेग्रेंस की, ये फ्रेग्रेंस बहुत ही एक अच्छी मतलब वो फॉर्मल और सोफिस्टिकेटेड टाइप सी वाइब्स देता है ये परफ्यूम। और जब भी मैं इसको स्मेल करता हूँ ये मुझे बहुत ही क्लोज एक्सपीरियंस देता है ब्लू डी शनेल के। And moreover this fragrance is like very you can say budget friendly also and pocket friendly also. और दोस्तों अगर मैं टैग हिम की प्रोजेक्शन या सियाज की बात करूँ तो इसकी प्रोजेक्शन भी मॉडरेट टाइप सी है, लाइक ये बहुत ज़्यादा लाउड सेंट नहीं है, लाउड परफ्यूम नहीं है, बट इसकी प्रोजेक्शन ठीक ठाक है, लाइक लोग आपको नोटिस करेंगे। और अगर मैं इसकी लास्टिंग की बात करूँ तो ये मार्वलस लास्टिंग देता है, बहुत अच्छी लास्टिंग है। जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है इस परफ्यूम के साथ, लाइक ये करीबन 7 से 8 घंटे की लास्टिंग देता है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी प्लेजेंट टाइप सी खुशबू है और आप मेरे कहने पे आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। मैं नहीं बोलता कि आप मेरे कहने पे इसको परचेज कर लीजिए, but definitely it is worth a try. आपके किसी फ्रेंड के पास है या ये किसी मॉल या स्टोर पे पड़ा हुआ है तो आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि ये जो फ्रेग्रेंस है ये 100 ml की जो परफ्यूम है ये आपको बहुत ही बजट फ्रेंडली प्राइस में मिलता है and it is worth a try. दोस्तों जो इसकी 100 ml की बॉटल है ये करीबन आपको 1299 रुपये में मिलेगी, लाइक 1299 की ये परफ्यूम आपको मिलेगा। दोस्तों जो 9th number पर परफ्यूम है ये मेरा one of the most favourite budget friendly perfume भी है और ब्रांड भी है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ ज़ारा लिस्बोआ की। दोस्तों वैसे तो इसका नाम बहुत लंबा है बट मैं इसका आपको शॉर्ट नेम ही बता रहा हूँ जिसका नाम है ज़ारा लिस्बोआ। ये भी एक बहुत ब्यूटीफुल मार्वलस टाइप सा फ्रेग्रेंस है और ये मेरा एक one of the favourite fragrance है जो कि मैं बहुत लंबे टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। और दोस्तों जो इस फ्रेग्रेंस की खास बात है वो ये है कि ये भी एक बहुत सोफिस्टिकेटेड और जेंटलमैन टाइप सा परफ्यूम है। और अगर मैं इसके नोट्स की बात करूँ तो जो इसका फर्स्ट इंप्रेशन है या जो इसका टॉप नोट है फ्रेग्रेंस का, ये बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है। इंप्रेसिव क्यों है? Because इसका जो फर्स्ट नोट है या टॉप नोट है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली सिट्रसी है। इसके टॉप नोट के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ सिट्रस ही स्मेल करने को मिलेगा और ये स्वीटली सिट्रस टाइप सा इसका फर्स्ट नोट है या जो टॉप नोट है, because इसके अंदर ग्रेप फ्रूट भी है, इसके अंदर ऑरेंज भी है और इसके अंदर लेमन भी है। तो दोस्तों जब ये सिट्रसीनेस जो इसकी फ्रेग्रेंस की जो टॉप नोट है सिट्रसीनेस है, जब थोड़ा सा फेड अवे होता है, इसका ड्राई डाउन स्टार्ट होता है, तब ये परफ्यूम मार्वलसली फ्लोरल और वुडी टाइप सा हो जाता है। बहुत सिंपल कॉम्पोजिशन है इस परफ्यूम का, लेकिन स्टिल ये बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव और बहुत ही ज़्यादा प्लेजेंट टाइप सी परफ्यूम है। ये मेरे हिसाब से ऑफिस के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल फ्रेग्रेंस क्यों है, because ये बहुत ज़्यादा लाउड टाइप सा सेंट नहीं है। और अगर मैं इसको डिस्क्राइब करूँ कुछ अपने वर्ड्स में तो एक बहुत ही ज़्यादा वुडी और एरोमेटिक टाइप सा फ्रेग्रेंस है। दोस्तों मैंने आपको बताया ये लाइक जो एरोमेटिक फ्रेग्रेंसेज होती हैं वो बहुत ज़्यादा प्लेजेंट सा एरोमा क्रिएट करके रखती हैं, आपकी वाइब्स को पॉजिटिव रखती हैं। That is why I think this is a suitable perfume for office, because ये एक नो ऑफेंस टाइप सा परफ्यूम है। जब आप इसको लगाते हो आपको तो ये प्लेजेंट फील करवाता ही है, लेकिन आपके साथ के लोगों को भी ये बहुत अच्छा प्लेजेंट फील करवाता है। और दोस्तों अगर मैं इसकी लास्टिंग की बात करूं तो जो मेरी ऑब्जर्वेशन है इस परफ्यूम को लेके, लाइक इसकी जो लास्टिंग है वो मॉडरेट टाइप सी लास्टिंग है, लाइक ये डिसेंट सी लास्टिंग 4 to 5 hours दे जाता है। और अगर मैं इसकी प्राइसिंग टैग को कंसिडर करूं तो ज़ारा ने इसकी प्राइसिंग भी बहुत अच्छी रखी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग प्राइस टैग है इस फ्रेग्रेंस का, क्योंकि जो ये मार्वलस फ्रेग्रेंस है इसका जो प्राइस टैग है आपको 100 ml के जो क्वांटिटी है आपको करीबन 990 रुपये मिल जाती है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी फ्रेग्रेंस है एक ज़ारा जैसे डिज़ाइनर ब्रांड के लिए। तो दोस्तों जो लिस्ट में 8th number पर परफ्यूम है उसको बताते हुए मुझे बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील हो रहा है, because this is a make in India scent. और जो ये परफ्यूम है ये एक बहुत ही रिप्यूटेड इंडियन कंपनी बनाती है जिसका नाम है टाइटन। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ टाइटन स्किन ब्रांड के वर्ज फ्रेग्रेंस की। दोस्तों जो ये फ्रेग्रेंस है इसका भी मैं ऑलरेडी एक डिटेल्ड रिव्यू बना चुका हूँ, जो कि आप ऊपर बने लिंक को क्लिक करके चेक कर सकते हैं। और अगर मैं पर्टिकुलरली इस फ्रेग्रेंस की बात करूँ तो जो इस फ्रेग्रेंस का टॉप नोट है, लाइक ये भी एक बहुत ही एरोमेटिक टाइप सी फ्रेग्रेंस है। इसकी भी एक कॉमन चीज़ है कि ये एक बहुत ही वुडी और एरोमेटिक टाइप सी फ्रेग्रेंस है। और जो इसका टॉप नोट है, इसके टॉप नोट के अंदर बहुत ही ज़्यादा हर्बल वाली फीलिंग है। It's like a very herby kind of a feeling, because इसके अंदर जो टॉप नोट है, जो मुझे लगता है लाइक इसका टॉप नोट बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। और जो मैं एक इसकी हर्बल ओपनिंग बोल रहा हूँ वो इसकी तुलसी के कारण है, लाइक बेसिल ऑयल इसके अंदर यूज़ हुआ है और इसके अंदर सिट्रस भी है टॉप नोट के अंदर। और जैसे ही ये फ्रेग्रेंस अपने ड्राई डाउन की तरफ जाती है, ड्राई डाउन में ये हल्की सी स्पाइसीनेस का भी एहसास देती है और जो इसका ओवरऑल एरोमेटिक जो फील है वो बरकरार रहता है, because इसके अंदर रोज़मेरी का भी इस्तेमाल हुआ है। और ये अगर जैसे लाइक जो इसको लास्टिंग देता है इस फ्रेग्रेंस को, जो इसका बेस नोट है, बेस नोट के अंदर आपको हल्की सी वो लेदरी टच मिलेगा और थोड़ी सी स्वीट भी होती है ड्राई डाउन के बाद because of patchouli. और जो ओवरऑल इसका एरोमा है वो बरकरार रहता है, जैसे कि मैंने आपको बताया इसके अंदर बेसिल का भी इस्तेमाल हुआ है। लेकिन इसके अंदर एक बहुत अच्छी और एक ज़बरदस्त चीज़ यूज़ हुई है जो इसको फ्रेशनेस प्रोवाइड करती है और जो इसकी फ्रेशनेस है वो बरकरार रहती है एंड तक, और वो है, उसका नाम है स्पेयर मिंट। दोस्तों आप इमेजिन कीजिए कि जैसे जो मिंट है, पुदीना है और जो तुलसी है, अगर आप उसको एक जगह पे मतलब टोटली क्रश करके जब आप उसको स्मेल करेंगे तो वो ये ऐसी स्मेल देता है, ये ऐसी स्मेल प्रोड्यूस करता है ये परफ्यूम। इसलिए ये मेरे लिए बहुत ही अच्छा स्पेशल टाइप का परफ्यूम है, because ये प्लेजेंट होने के साथ साथ इंटेंस वाली फीलिंग भी देता है। लाइक ये फॉर्मल होने के साथ साथ हल्का सा ड्राई डाउन में जब ये स्वीट की तरफ जाता है या थोड़ा सा लेदरी टच देता है, ये उस सोफिस्टिकेशन के साथ थोड़ी सी प्लेफुलनेस है इस परफ्यूम के अंदर, ये थोड़ा सा कैजुअल वाली फीलिंग भी देता है। लेकिन जो इसकी ओवरऑल लास्टिंग की जर्नी है या ओवरऑल लास्टिंग की अगर बात करूँ तो ये एक बहुत ही एक्सट्रीमली लॉन्ग लास्टिंग सेंट है। और जो मेरा इस सेंट के साथ या परफ्यूम के साथ ऑब्जर्वेशन है या जो मेरी रीडिंग है इस परफ्यूम को लेके, वो ये है कि ये करीबन 6 से 7 घंटे तक लास्ट करता है। और ये परफ्यूम का प्राइस टैग भी बहुत अच्छा है, ये भी एक budget friendly perfume है। जो इसकी MRP I think इसकी MRP Titan skin की अपनी साइट पे जो वेबसाइट है उनका, उसके ऊपर करीबन 2195 के आसपास है। और just before making this video मैंने इसका प्राइस चेक किया है, करीबन 1860 रुपये के आसपास ये आपको फ्रेग्रेंस मिल जाती है for the quantity of 100 ml। And friends, मैं आपको एक और चीज़ ये बताना चाहता हूँ कि जो मुझे मेरे कमेंट सेक्शन से पता चलता है वो ये है कि लोग बात करते हैं कि जो budget friendly perfumes है वो हल्का सा सिंथेटिक स्मेल करते हैं। फ्रेंड्स, इसका जो जवाब है मैं आपको इस फॉर्म में देना चाहता हूँ कि जो अगर हम इसको कार्स की एग्जाम्पल के थ्रू समझें, जैसा कि एक मारुति है और एक मर्सिडीज़ है। फ्रेंड्स, नो डाउट अगर मारुति के अंदर आप वो सारी फीचर्स डाल दें, लेकिन वो ब्रांड या जो चीज़ें हैं या जो उसकी जो ओवरऑल फील है वो मर्सिडीज जैसी नहीं बन जाती है। इन the same way हम जो बात करते हैं budget friendly perfumes की, वो उस फॉर्म में बात करते हैं कि जो उसकी एरोमा है या जो प्लेजेंटनेस है उस परफ्यूम की, वो हल्की सी उस बजट के अंदर अच्छी है। लाइक अगर मैं मारुति की बाकी सेगमेंट की गाड़ियों की बात करूं या किसी और ब्रांड या कंपनीज की बात करूं, उसमें अगर मारुति अच्छा परफॉर्म कर रही है तो इसका मतलब यह है कि उस बजट में वो चीज़ लाइक वैल्यू फॉर मनी है। लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि अगर इसके अंदर वो सिंथेटिकनेस आपको फील होती है तो उसके पीछे यही रीज़न है कि अगर जो हाई एंड डिज़ाइनर या निश ब्रांड्स हैं, अगर उनके वो परफ्यूम्स के अंदर वो बहुत ज़्यादा स्मूथनेस होती है या वो सिल्कीनेस होती है या वो बहुत ज़्यादा नेचुरल स्मेल करते हैं, उसका रीज़न वही है कि वो नेचुरल ऑयल्स या नेचुरल एक्सट्रैक्ट्स को ज़्यादा यूज़ करते हैं या वो ज़्यादा तवज्जो देते हैं उन चीज़ों को rather than these synthetic things. तो दोस्तों, हर किसी का अपना बजट होता है, that is why जो बजट फ्रेग्रेंसेज होती है उसमें आपको हल्का सा हिंट सिंथेटिकनेस का मिलेगा जो आपको बेयर या टॉलरेट करना पड़ेगा if you don't have that budget to spend on those high end designer और लग्जूरियस परफ्यूम्स। तो दोस्तों, जो लिस्ट में 7th number पर परफ्यूम है, ये भी एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर परफ्यूम है इस डेकेड का and it is one of the most highest selling perfumes of this decade, क्योंकि इस परफ्यूम की जो रिजेम्बलेंस है वो एक बहुत ही महंगे परफ्यूम के साथ है जिसका नाम है क्रीड एवेंटस। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Club de Nuit Intense Man की from the house of Armaf. दोस्तों, इसका भी मैं एक डिटेल्ड रिव्यू बना चुका हूँ जो कि आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। और जो दोस्तों इस परफ्यूम की नोट्स की अगर मैं पर्टिकुलरली बात करूँ या रिजेम्बलेंस विद क्रीड एवेंटस की बात करूं तो जो इसका टॉप नोट है वो क्रीड के कंपैरिजन में थोड़ा सा डिफरेंट है दोस्तों, because जो क्रीड अवेंटस का टॉप नोट है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और माइल्ड है because of that apple and pineapple note. लेकिन जो ये परफ्यूम है इसका बहुत ही ज़्यादा सिट्रसी स्टार्ट है एंड नो डाउट इसके अंदर वो एप्पल और पाइनएप्पल के भी नोट्स यूज हुए हैं, लेकिन जो इसका फर्स्ट इंप्रेशन आता है जब आप इसको फर्स्ट टाइम स्निफ करते हैं या जब आप इसको स्मेल करते हैं तो जो पहला चीज़ आपके दिमाग में आती है वो आती है सिट्रस। लेकिन उसके बावजूद भी जो ये फ्रेग्रेंस है ड्राई डाउन में it is like very much close to Creed Aventus, because जो इसका आप ये कह सकते हैं कि जो इसका ड्राई डाउन है वो एग्जैक्टली नहीं बोल सकते, like 70-80% it is close to Creed Aventus. और दोस्तों अगर मैं इसके मिडल नोट की बात करूँ तो जो इसका मिडल नोट है वो फ्लोरल है, मस्की है और वुडी है। और इसके जो बेस नोट है, बेस नोट के अंदर हल्की से आपको स्वीटनेस का हिंट मिलता है because of vanilla and patchouli. लेकिन दोस्तों जो ये फ्रेग्रेंस है ओवरऑल, जो ये फ्रेग्रेंस जब आप इसको वेयर करते हैं आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही चीज़ें बहुत प्रोमिनेंटली आपको स्मेल करने को मिलती हैं, या जो इसकी प्रोजेक्शन है, इसकी प्रोजेक्शन के हिसाब से अगर आप किसी को पूछेंगे तो उसको भी दो चीज़ें बहुत प्रोमिनेंटली स्मेल होंगी, वो है इसकी वुडीनेस और इसकी muskiness, and that is why this fragrance is very unique and versatile. और दोस्तों जो इसका प्राइसिंग है, प्राइसिंग भी इसकी बहुत ज़्यादा पॉकेट फ्रेंडली है। लाइक अगर आपको क्रीड एवेंटस के आसपास का एक्सपीरियंस चाहिए तो ये फ्रेग्रेंस आपको 105 ml की जो क्वांटिटी है आपको करीबन 1800 के आसपास मिल जाएगी। तो दोस्तों जो लिस्ट में 6th number पर परफ्यूम है वो भी टाइटन स्किन रेंज से ही है, जिसका नाम है टाइटन स्किन स्टील। दोस्तों जो ये परफ्यूम है इसको मैं मूड एनहेंसर भी बोलता हूँ। इसको मूड एनहेंसर क्यों बोलता हूँ? Because इसका जो ये राज है ये इसके एक इंग्रेडिएंट में छुपा हुआ है, जो कि मैं अभी आपको आने वाले टाइम में बताऊंगा दोस्तों। लेकिन जो अगर मैं इसके नोट्स की बात करूं तो जो इसका फर्स्ट इंप्रेशन है, लाइक जो इसका टॉप नोट है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, जिसको मैं किक एस स्टार्ट बोलता हूँ। ये बिल्कुल वैसा परफ्यूम है because इसकी टॉप नोट के अंदर जो फ्रेशनेस है वो बर्गेमो के कारण है, और उस फ्रेशनेस के साथ साथ इसके अंदर बहुत ही तगड़ी स्पाइसीनेस है। लाइक ये on the toes types fragrance है because इस फ्रेग्रेंस के अंदर नटमेग है और इस नटमेग के साथ साथ जो स्पाइस एडेड है वो है पिंक पेपर। तो दोस्तों जो इसका ड्राई डाउन की जर्नी है वो स्पाइसीनेस के साथ साथ जब ये फ्रेग्रेंस अपनी ड्राई डाउन की जर्नी आगे बढ़ाता है तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वीट और मस्की हो जाता है। स्वीट because of vanilla, लेकिन इसकी जो मैंने आपको मूड एनहेंसर वाली बात बताई वो इसके एक इंग्रेडिएंट जिसका नाम है प्रलीन, उसके कारण है। दोस्तों प्रलीन बेसिकली आप लोगों ने जब आप लोग चॉकलेट खाते हैं तो उसके अंदर एक नट्स की फीलिंग होती है, बेसिकली प्रलीन उसी को बोला जाता है। Like it is a sugar coated nuts. जब नट्स के ऊपर शुगर कोट करके उनको बॉयल किया जाता है, हार्ड बॉयल किया जाता है, तो ये कभी कभार कैरामल की फॉर्म में भी आ जाती है। It is to my understanding, maybe I am wrong, but ये चीज़ आप भी मुझे बता सकते हैं चेक करके what exactly praline is. तो जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है प्रलीन की वो यही है कि लाइक शुगर कोटेड नट्स को जब बॉयल किया जाता है तो वो जो एरोमा क्रिएट होता है उसको शुगर चॉकलेट के अंदर फिल किया जाता है, तो उस चीज़ का जो फ्लेवर आता है उस चीज़ को प्रलीन बोला जाता है, जिसके कारण ये बहुत ही तगड़ा एक मूड एनहेंसर है। दोस्तों आपने सुना ही होगा, ये डॉक्टर्स भी बहुत बार बोलते हैं और ये चीज़ साइंटिफिकली भी प्रूवन है कि जब हम चॉकलेट खाते हैं, अगर हमारा मूड कभी डल हो या हमें मूड को एनहेंस करना हो, अपलिफ्ट करना हो, तो हमें चॉकलेट खानी चाहिए। तो जो ये चीज़ है, आपको ये जब आप स्निफ करते हैं इस फ्रेग्रेंस को, तो आपको बैकग्राउंड में वो हल्की सी चॉकलेटीनेस और वो कैरामल टाइप सा फ्लेवर फील होता है, जो इसको बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिंग बनाता है और बहुत ही ज़्यादा आपको ऑन टोज रखता है, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक रखता है। और दोस्तों अगर मैं इसकी लास्टिंग की बात करूँ तो ये फ्रेग्रेंस की बहुत ही दमदार स्टील वाली लास्टिंग है, बहुत ही बीस्टली लास्टिंग है, because ये मेरे ऊपर जब परफ्यूम काम करता है तो लाइक करीबन मुझे 7 से 8 घंटे की लास्टिंग मिलती है और मुझे कोई और टॉपअप या किसी और फ्रेग्रेंस को लगाने की मेरी उसके बाद चाहत नहीं रहती है, because ये फ्रेग्रेंस पूरा लंबे टाइम तक चलता है। और अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो जो 100 ml की प्राइसिंग है, अगेन इसकी जो MRP है वो है करीबन 2195 के आसपास, और टाइटन स्किन की जो साइट है उसके ऊपर करीबन 1900 के आसपास ये आपको फ्रेग्रेंस मिल जाएगी। तो दोस्तों जो लिस्ट में 5th number पर परफ्यूम है उसका नाम है टॉमी now. दोस्तों ये जो परफ्यूम है, सपोजिडली ये परफ्यूम को जो ओरिजिनल टॉमी है उसका सक्सेसर माना जाता है, या ये बोला जाता है कि ये थोड़ा सा इंटेंस वर्जन है, but to be honest there is like not much of a difference, more or less they both smell same. इन दोनों का जो खुशबू है या जो दोनों की फ्रेग्रेंस है या जो स्मेल है वो मोर और लेस सेम ही है। और जो दोस्तों टॉमी ब्रांड की मुझे एक अच्छी बात लगती है वो है इनकी कलर स्कीम। लाइक अगर आप देख सकते हैं कि जो ये कलर स्कीम है of like blue, white and red, जब दूर से ही हम ये कलर स्कीम को देखते हैं तो ये पहचान में आ जाती है, लाइक ये सिग्नेचर है टॉमी का, लाइक टॉमी के कपड़े हों, टॉमी की वॉचेज हों या उसके परफ्यूम्स हों। तो दोस्तों अगर मैं इस पर्टिकुलरली इस परफ्यूम की बात करूं तो जो ये परफ्यूम्स है इसके नोट्स को अगर मैं डिस्क्राइब करूं तो जो इसका टॉप नोट है, इसके टॉप नोट में आपको सिर्फ एक ही चीज़ स्मेल करने को मिलेगी और वो है citrus, because of bergamot and orange. आपको सिट्रस के अलावा कोई और खुशबू नहीं आएगी because बहुत ही ज़्यादा सिंपल कॉम्पोजिशन है। लेकिन जैसे ही ये परफ्यूम थोड़ा सा ड्राई डाउन की तरफ जाता है, जब इसका टॉप नोट फेड अवे होता है तो जो इसका ड्राई डाउन है वो आपको एकदम से थोड़ा सा फ्लोरल स्मेल करता है और स्पाइसी स्मेल करता है। लाइक स्पाइसीनेस इसकी थोड़ी फ्रेशली स्पाइसी है because of cinnamon, ginger and जो इसकी फ्लोरल खुशबू है या जो इसको फ्लोरलनेस देती है चीज़ वो है जेरेनियम। और दोस्तों जो इसका वुड नोट है, वुड नोट इसके बेस नोट में यूज़ किया गया है, लाइक एम्बर वुड इसके अंदर यूज़ किया गया है और इसके अंदर मॉस को यूज़ किया गया है, लाइक ओक मॉस को। दोस्तों मॉस जो होती है, अगर आपने देखा हो कि जहाँ पे कभी कभार पेड़ों के ऊपर आपको वो थोड़ी सी ग्रीनिश सा टेक्सचर दिखता है, वो होती है उसकी फंगस। तो दोस्तों उस फंगस का जो एरोमा होता है थोड़ा सा वुडीनेस के साथ या ग्रीन नोट्स के साथ मिक्सअप होकर वो चीज़ बनती है जिसको मॉस बोलते हैं, तो वो इसके अंदर यूज़ की गई है। लाइक ये बहुत अच्छी एक यूनिक टाइप सी खुशबू है।
और इस परफ्यूम की जो हाईलाइटिंग चीज़ें हैं वो ये हैं कि लाइक ये फॉर लाइक फर्स्ट 30-45 मिनट्स तक बहुत हैवीली प्रोजेक्ट करता है और बहुत गजब तरीके से लोगों को अट्रैक्ट करता है। लाइक इसमें वो सेंसुअलिटी है और ये लोग ऐसा मतलब ये एक ऐसी खुशबू है जिसको लोग इग्नोर नहीं कर पाएंगे और आपको डेफिनेटली आके ज़रूर पूछेंगे that like which fragrance you are wearing. लेकिन दोस्तों इसकी जो एक डिस्क्लेमर है इस परफ्यूम के साथ जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि लाइक मैं इस परफ्यूम की इनिशियली लास्टिंग से बहुत ज़्यादा खुश नहीं था। उसका रीज़न ये है कि जो इसका एटमाइज़र है, अगर आप इसको देख सकते हैं कैमरा में, इसका एटमाइज़र बहुत ज़्यादा कम क्वांटिटी के परफ्यूम को स्प्रे करता है at a single point of time. तो जो मेरा इस परफ्यूम के साथ ऑब्जर्वेशन है या जो मेरा इस परफ्यूम के साथ एक्सपेरिमेंट है वो ये है, लाइक जब मैंने इसको फर्स्ट टाइम यूज़ किया था तब मैंने इसको लाइक 4 to 5 sprays करके चेक किया था, तो इसकी लास्टिंग मुझे बहुत ही डिजास्ट्रस मिली थी, बहुत ही ज़्यादा हॉरिबल लास्टिंग थी इस परफ्यूम की। लाइक ये 2 या 3 घंटे से ज़्यादा नहीं चला मेरे कपड़ों पे या मेरी स्किन के ऊपर। लेकिन इसको मैंने दोबारा स्प्रे किया because मुझे ये परफ्यूम की जो कॉम्पोजिशन है या जो खुशबू है बहुत ज़्यादा एल्यूरिंग टाइप से खुशबू है, ये ऑपोजिट सेक्स को, फीमेल्स को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। तो मुझे लाइक मेरा दिल किया कि मैं इसको दोबारा एक बार यूज़ करूँ, तो मैंने इसको थोड़ा सा ओवर स्प्रे किया। वो एक्चुअल में ओवर स्प्रे नहीं था, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट था जो कि मेरे हिसाब से सक्सेसफुल भी हुआ। जब मैंने इस फ्रेग्रेंस को करीबन 8 से 9 स्प्रेज किए मिनिमम, तब ये फ्रेग्रेंस ने बहुत अच्छी ब्यूटीफुल लास्टिंग दी। ये करीबन 4 से 5 घंटे की लास्टिंग दी। Though overall it's a moderate lasting kind of a perfume, but again I feel that it's a very good composition. और आप जब इसको खरीदें या आप अगर इसको परचेज करने का फैसला करते हैं तो आप मेरी सजेशन के हिसाब से आप करीबन 8 से 9 स्प्रेज मिनिमम ज़रूर कीजिए अपने कपड़ों पर या अपनी स्किन पे, तब ये आपको बहुत अच्छी लास्टिंग देगा। और दोस्तों अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो जो इसकी MRP है फॉर 100 ml is around 3400 rupees. लेकिन ये यूजुअली मैं बहुत देर से ऑब्जर्व कर रहा हूं इसको डिफरेंट डिफरेंट साइट्स के ऊपर, तो जो इसकी यूजुअली ये बहुत ज़्यादा ऑफर्स पे रहता है, बहुत ज़्यादा डिस्काउंट्स पे रहता है परफ्यूम। एंड लकीली मैंने इसको लाइक अभी जो दिवाली की सेल्स इनकी चलती हैं, फेस्टिवल सीजन सेल्स चल रही हैं, तो मैंने इसको मिंत्रा से ख़रीदा था और मुझे 100 ml की बॉटल करीबन 1530 रुपये में मिल गई है। लेकिन अभी इस वीडियो बनाने से पहले मैंने इसको चेक किया है तो इसकी प्राइस थोड़ी सी बढ़ चुकी है। Like this perfume is available on Myntra and like for around 2100 rupees. तो दोस्तों जो लिस्ट में थर्ड नंबर पे परफ्यूम है उसकी मैं बॉटल से बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हूँ। उसकी बॉटल से ही नहीं बल्कि उस फ्रेग्रेंस के नाम से भी बहुत ज़्यादा इंप्रेस हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दर्शन करवाता हूँ उसकी बॉटल के। दोस्तों अगर आप देख सकते हैं ये एक मोहॉक स्कल टाइप सा एक बॉटल है। मोहॉक दोस्तों आपने देखा होगा कि जो मोहॉक राइडर्स होते हैं they are basically rebellious people. और जो आपने हॉलीवुड मूवीज़ के अंदर भी बहुत ज़्यादा उन कैरेक्टर्स को देखा होगा जब वो अपनी क्रूजर बाइक्स पे निकलते थे तो उनके यूजुअली इस तरीके का ही हेयर कट होता था। Because basically इसका नाम जो है, इसका नाम है to be rebel, because means जो रिबेलियस लोग होते हैं वो सोसाइटी के रूल्स को नहीं मानते हैं and they want to create their own rules and want to walk on them. तो दोस्तों जो ये परफ्यूम है ये भी थोड़ा हटके परफ्यूम है।
हटके इसकी ओरिजिनल कॉम्पोजिशन के कारण बोलूँगा या ये बोलूँगा इसकी कॉम्पोजिशन मुझे ओरिजिनल नहीं लगती है, because जो ये परफ्यूम है मुझे जब मैंने इसको स्मेल किया था तो it is supposedly the clone of Paco Rabanne's Invictus. दोस्तों इसकी जो फ्रेग्रेंस है जो इसकी जब मैं इसको स्प्रे करता हूँ तो जो इसका फर्स्ट इंप्रेशन आता है इस फ्रेग्रेंस का वो एग्जैक्टली रिजेम्बलेंस देता है पैको रबेन इनविक्टस के साथ। इसका जो एरोमा है, ओवरऑल एरोमा भी इसका पैको रबेन जैसा ही है, because Paco Rabanne एक लाइक स्वीट और स्पाइसी टाइप सा फ्रेग्रेंस है और जो ये फ्रेग्रेंस है ये भी इसका जो टॉप नोट है फ्रेग्रेंस का वो भी उस तरीके का ही है। लाइक इसका जो टॉप नोट है इसके अंदर हल्की सी आपको फ्लोरल चीज़ के साथ साथ या फ्लोरल स्मेल के साथ साथ आपको स्पाइसीनेस मिलेगी, floral because of violet leaf, and जो उसकी स्पाइसीनेस है वो आपको नटमेग और पेपर के कारण मिलती है। और जब ये थोड़ा सा आगे जाता है ये हल्का सा स्मोकी टर्न ले लेता है, ड्राई डाउन की तरफ जब ये परफ्यूम जाता है तो ये हल्का सा स्मोकीनेस ले लेता है because of sage. But overall अगर मैं इस परफ्यूम को डिस्क्राइब करूँ तो ये एक वुडी टाइप सी फ्रेग्रेंस है because of amber would. तो दोस्तों ओवरऑल जो ये फ्रेग्रेंस है ये बहुत ही ज़्यादा, अब जैसे मैं अगर रिबेलियस की बात करूँ या जो मैंने आपको बोली कि हटके फ्रेग्रेंस है, सिंस जो पैको रबेन इनविक्टस है वो भी एक बहुत हटके फ्रेग्रेंस है, लाइक उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत मॉडरेट टाइप सी है। जब लोग उसको स्मेल करते हैं ये नहीं है कि उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई है या वो मासेस को या क्राउड को बहुत ज़्यादा अपील करता है, लेकिन जो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी है या मैं उसको बोलूँ कि जो लोग उसको पसंद करते हैं वो लाइक एक डिफरेंट टाइप से ही जॉनर है उन लोगों का। और जो वो फ्रेग्रेंस है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये पैको रबेन इनविक्टस का ही क्लोन माना जाता है या मैं बोलूँ उसकी रिजेम्बलेंस है उसके साथ, तो ये हल्का सा वैसा टाइप सा ही फ्रेग्रेंस है, like it is little bit away from those society और नॉर्मल और रूटीन टाइप ऑफ थिंग्स। और दोस्तों अगर मैं इस परफ्यूम की लास्टिंग की बात करूं तो जो मेरा एक्सपीरियंस है या जो मेरी ऑब्जर्वेशन है इसके साथ, मुझे करीबन 5 से 6 घंटे के आसपास इस परफ्यूम ने लास्टिंग दी है। और अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो प्राइसिंग बहुत अच्छी प्राइसिंग है इसकी, because जो आपको क्वांटिटी मिलती है इसकी बॉटल की वो मिलती है 125 ml और जो उसकी कॉस्ट है या जो MRP है वो है करीबन 2695, करीबन 2700 के आसपास। लेकिन अगर आप इसको चेक करेंगे किसी साइट पर, मैंने जस्ट फॉर your information मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने जो ये परफ्यूम है ये मिंत्रा से खरीदा था, तो मुझे ये परफ्यूम करीबन 2021 रुपीज़ के आसपास मिला है। It's like it's a very good kind of a perfume अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं। लेकिन इसके साथ आपको एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना पड़ेगा, जैसा मैंने आपको बताया कि इसकी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत मॉडरेट टाइप सी है, it does not have a very high acceptability, तो आप बिल्कुल इसको ठोक बजाकर ट्राई करके ही खरीदिए।
तो दोस्तों जो थर्ड नंबर पे परफ्यूम है ये भी एक बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव टाइप सा फ्रेग्रेंस है दोस्तों। इसका नाम है CK ONE GOLD। दोस्तों इसकी बॉटल भी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, बहुत बढ़िया गोल्ड प्लेटिंग टाइप सी हुई हुई है इस पर, like it's like a gold spilling from some bottle. और दोस्तों जो इस फ्रेग्रेंस की अगर मैं नोट्स की बात करूँ तो जो ये फ्रेग्रेंस है लाइक ये भी बहुत ही अच्छी, बहुत ही बढ़िया, प्यारा, प्लेजेंट, स्वीट और फ्लोरल टाइप सा फ्रेग्रेंस है दोस्तों। और जो ये फ्रेग्रेंस है ये एक unisex फ्रेग्रेंस है, लाइक मैन हो या विमेन कोई भी इसको लगा के जा सकता है। और दोस्तों जो ये फ्रेग्रेंस है जैसा कि मैंने आपको बताया, जो इसका टॉप नोट है लाइक ये बहुत ही ज़्यादा फ्रूटी टाइप सा टॉप नोट है इसका। और जैसा कि मैंने आपको इनिशियली डिस्क्राइब किया कि एक स्वीट टाइप सा फ्रेग्रेंस है, तो जो ओवरऑल वाइब्स हैं इस फ्रेग्रेंस की या ओवरऑल इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इस फ्रेग्रेंस की वो ये है like it's a very fruity, floral, sweet and a woody kind of a fragrance. तो जो इसका टॉप नोट जैसा कि मैंने आपको बताया फ्रूटी है, वो फिग के कारण है, अंजीर के कारण है। और जैसे ही ये इसका टॉप नोट खत्म होता है, ये अपने ड्राई डाउन की तरफ बढ़ता है, तो ड्राई डाउन में ये फ्लोरल हो जाता है because of jasmine flower and violet flower. और ओवरऑल जो इसकी जर्नी है लाइक इस फ्रेग्रेंस की, ये आपको एक फ्लोरल, वुडी और स्वीट टाइप सा ही स्मेल करेगा। और ये एक इतनी प्लेजेंट सी फ्रेग्रेंस है और इतना ज़्यादा प्लेजेंट एरोमा है इस फ्रेग्रेंस का वो कि मतलब ये आपको तो प्लेजेंट फील करवाता है और आपके सराउंडिंग्स में भी बहुत अच्छा एक प्लेजेंटनेस क्रिएट करता है। लाइक ये आपको, मुझे ऐसा लगता है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा नेचुरल चीज़ें, जैसा कि मैंने आपको बताया नेरोली है इसके अंदर, पेचोली है जो कि इसको स्वीटनेस देता है, वुड है इसके अंदर, और ये बहुत ज़्यादा नेचर के क्लोज है। और जैसा आपको नेचर के अंदर वॉक करके एक्सपीरियंस होता है, जब आप इसको लगाते हैं आपको वैसा ही एक्सपीरियंस CK ONE GOLD लगा के आएगा। और ये भी एक मॉडरेटली लास्टिंग टाइप का परफ्यूम है। दोस्तों अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो ये आपको लाइफस्टाइल स्टोर्स के अंदर करीबन 2450 के आसपास ये फ्रेग्रेंस मिल जाएगी फॉर 50 ml quantity. तो दोस्तों जो लिस्ट में सेकंड नंबर पर परफ्यूम है ये मेरा एक बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही एक फेवरेट परफ्यूम है और मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल्ड रिव्यू बना चुका हूं। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं जैगवार परफॉर्मेंस की। और अगर आपको याद हो या आपने वीडियो में चेक किया हो तो मैंने आपको बोला था कि बहुत ही यूनिक फ्रेग्रेंस है और ऐसी फ्रेग्रेंसेस बहुत कम बनती हैं because ये रेगुलर कॉम्पोजिशन से थोड़ी सी अलग है। और अगर मैं इसके नोट्स की बात करूं तो जो इसका टॉप नोट है, लाइक जैसा कि मैंने अपने उस वीडियो में भी बताया था आपको, जो टॉप नोट है वो एक्साइटिंगली बहुत ज़्यादा फ्रेश है because of mint, because of basil and because of mandarin orange. और दोस्तों जो इसका ड्राई डाउन है, इसका ड्राई डाउन भी बहुत ही बढ़िया है क्योंकि ड्राई डाउन के अंदर आपको एक बहुत ही प्यारा सा फ्लोरल होने के साथ साथ स्पाइसीनेस का एहसास मिलता है, floral because of violet leaf, और जो स्पाइसीनेस है इसकी नटमेग के कारण है। और दोस्तों जो इसका बेस नोट है, बेस नोट के अंदर आपको हल्की सी वार्मथ मिलती है because of tonka beans, और उसके साथ जो एक इंग्रीडियंट बहुत ही ज़बरदस्त मेरा एक फेवरेट इंग्रीडियंट है उसका नाम है व्हाइट मस्क। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि व्हाइट मस्क एक सिंथेटिक रिप्लेसमेंट है ओरिजिनल मस्क का, because original Musk को लेने के लिए, एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमें हिरन को मारना पड़ता है, लेकिन एनिमल क्रुएलिटी के कारण वो चीज़ अब बंद हो चुकी है। इसलिए परफ्यूमर्स ने उसका एक सिंथेटिक ऑल्टरनेटिव ढूंढा है जिसको हम वाइट मस्क बोलते हैं। और वाइट मस्क एक बहुत ही प्लेजेंट और बढ़िया एक एरोमेटिक टाइप सी फ्रेग्रेंस होती है। तो अगर मैं इस परफ्यूम की बात करूँ तो जो ये फ्रेग्रेंस है ये भी एक बहुत ज़बरदस्त एरोमेटिक और वुडी टाइप सा भी फ्रेग्रेंस है। और अगर मैं इसकी लास्टिंग की बात करूँ तो लास्टिंग करीबन मैंने जैसे आपको बताया था एक मॉडरेटली लास्टिंग टाइप सा परफ्यूम है, करीबन 4 से 5 घंटे के आसपास ये लास्टिंग देता है। और अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो जो 75 ml की क्वांटिटी है उसकी MRP है करीबन 3300, लेकिन आपको ये परफ्यूम ऑनलाइन करीबन 2000 के नीचे नीचे ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। आप मिंत्रा पे चेक कर सकते हैं, आप नाइका पे चेक कर सकते हैं, लाइफस्टाइल स्टोर, शॉपर स्टॉप, कहीं भी जब आप चेक करेंगे तो आपको ये करीबन 2000 के नीचे नीचे ये परफ्यूम मिल जाएगा। तो दोस्तों जो लिस्ट में टॉप नंबर पे या नंबर 1 पे परफ्यूम है ये एक नो हेट फ्रेग्रेंस है और ये एक बहुत ही पुराना परफ्यूम है और मैं भी इस परफ्यूम को बहुत देर से यूज़ कर रहा हूँ। दोस्तों ये परफ्यूम जो है वो 1994 में लॉन्च हुआ था और ये परफ्यूम एक ऐसा परफ्यूम है जिसको सब लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और ये एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर परफ्यूम भी है। ये एक unisex फ्रेग्रेंस है और ये एक प्राइस फ्रेंडली परफ्यूम भी है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ CK1 की। दोस्तों अभी तक अगर आपने इस परफ्यूम को यूज़ नहीं किया है या नहीं खरीदा है तो आप डेफिनेटली मेरी सजेशन के ऊपर आप इस परफ्यूम को ज़रूर खरीदिए और ये मेरा एक दावा है कि आप इसको कभी भी हेट नहीं करेंगे। आपको इस परफ्यूम के साथ फर्स्ट स्मेल पे ही या फर्स्ट स्निफ पे ही आपको इसके साथ प्यार हो जाएगा। और अगर मैं इसके नोट्स की बात करूँ तो दोस्तों ये एक बहुत ही ज़्यादा प्लेजेंट वुडी एरोमेटिक टाइप सा फ्रेग्रेंस है और जो इसका फर्स्ट इंप्रेशन है, फर्स्ट इंप्रेशन में ही ये आपको बहुत ही ज़्यादा फ्रूटी फ्लोरल टाइप सा स्मेल करेगा। और जो इसकी ड्राई डाउन की जर्नी है, इसकी ड्राई डाउन के अंदर भी ये जो फ्रेग्रेंस है बहुत ही ज़्यादा फ्लोरल है, प्लेजेंट है, स्वीट है और ये भी एक जैसा मैंने बोला कि एक वुडी एरोमेटिक फ्रेग्रेंस, तो इसके बेस नोट के अंदर भी वुड है, इसके बेस नोट के अंदर मस्क भी है और इसके बेस नोट के अंदर वेटिवर भी है। तो दोस्तों एक बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कॉम्पोजिशन है और ये एक बहुत ही मास्टर परफ्यूमर की क्रिएशन है जिसका नाम है एल्बर्टो मोरिलास। तो दोस्तों जो ये फ्रेग्रेंस है, जैसा कि मैंने आपको बताया, नो हेट फ्रेग्रेंस है। This is a crowd pleaser, this is a crowd puller और एक बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव, बहुत ही ज़्यादा एल्यूरिंग है। और इस फ्रेग्रेंस की जो एक बहुत ही बढ़िया और ख़ास बात है वो ये है कि इसको जब मेल अप्लाई करता है तो ये विमेन को अट्रैक्ट करता है, और जब विमेन लगाती है तो ये मेल को अट्रैक्ट करता है। Like it's an all rounder kind of a fragrance. और दोस्तों ये एक बहुत ही बढ़िया डेली और कैजुअल वेयर परफ्यूम है और अगर इसमें इसकी लास्टिंग की बात करूँ तो ये करीबन 4 से 5 घंटे लास्ट करता है। It's a moderate, very mild and a pleasing and a very pleasant kind of a fragrance. और अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो जो ये 50 ml की बॉटल है करीबन आपको 2400 के आसपास या 2500 के नीचे नीचे इजीली अवेलेबल हो जाएगी।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं मेरी आज की लिस्ट जो कि top 10 perfumes for Diwali under rupees 2500 थी आपको पसंद आई होगी। और अगर दोस्तों आपने मेरी वीडियो को बहुत गौर से देखा हो तो आपने इसमें देखा होगा कि मैंने हर इंसान की चॉइस को मद्देनज़र रखते हुए इस लिस्ट को बनाया था। लाइक जिन लोगों को थोड़ी माइल्ड, प्लेजेंट या प्लीजिंग फ्रेग्रेंसेस पसंद है मैंने उनको भी इंक्लूड किया अपनी लिस्ट में, और जिन लोगों को थोड़ी स्ट्रॉन्ग, इंटेंस, बहुत ही ज़्यादा एरोमेटिक और वुडी फ्रेग्रेंसेस पसंद है तो मैंने उनको भी लिस्ट में इंक्लूड किया है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये लिस्ट पसंद आई होगी और आपको कुछ नए परफ्यूम्स के साथ आपकी इंट्रोडक्शन हुई होगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा do let me know in my comment box. और उससे पहले भी मैं आपको एक गुजारिश और करना चाहता हूँ, don't forget to hit a like button. And before Perfume Beast signing off, I just want to say महकते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Till next time, enjoy life, take care.